गुड मॉर्निंग बच्चों। जैसे रीडर बुक में जो चैप्टर टू है, जैसा सवाल वैसा जवाब है ना, वो चैप्टर जो है कंप्लीट हो चुका है। तो आज जो हम जो अभ्यास प्रश्न दिया है उसको जो है एक बार पढ़ लेते हैं ना। उसके बाद जो है हम लोग जो हिंदी वर्क बुक है उसमें जो क्वेश्चन दिया है उसको फिलअप करेंगे। तो देखिए पेज नंबर नाइन ओपन कर लीजिए आप लोग। तुम्हारी बात, तुम्हारी बात का है ख्वाजा सरा के तीनों सवालों का क्या कोई और जवाब हो सकता है? अपने मन से सोच कर लिखो। को जो ख्वाजा सरा है वो तीन सवाल पूछे थे तो उनका उत्तर और कोई अल, और कुछ अलग हो सकता है, तो उसको जो है सोच कर लिखना है। खा नंबर है, अगर तुम ख्वाजा सरा की जगह पर होते तो बीरबल को हराने के लिए कौन कौन से सवाल पूछते, है ना। अगर आप ख्वाजा सरा के जगह होते तो बीरबल को जो है हराने के लिए जो है कौन कौन से सवाल पूछते। गा है, ख्वाजा सरा का बस चलता तो वे बीरबल को हिंदुस्तान से निकाल देते। अगर तुम्हारा बस चले तो तुम कौन कौन सी इच्छाएं पूरी करना चाहोगे। ख्वाजा सरा का बस चलता तो बीरबल को जो है हिंदुस्तान से निकलवा देते, लेकिन आपका बस चलेगा, बस मतलब मर्जी है ना, जब आपका मर्जी चलेगा तो तुम कौन कौन सी जो है अपनी इच्छा ये जो है पूरा करना चाहोगे। नेक्स्ट देखिए, बस नीचे लिखे वाक्य, बस मतलब यहाँ पर देखिए अलग अलग वाक्य बना हुआ है, है ना, लेकिन यहाँ पर जो है बस शब्द का मीनिंग जो है अलग अलग है। बस जो लिखा है उसका जो है हर वाक्य में जो है अलग अलग अर्थ निकल रहा है, तो उसको समझना है आपको। नीचे लिखे वाक्य पढ़ो। मैं बस में बैठकर स्कूल जाती हूँ, है ना, मैं बस में बैठकर स्कूल जाती हूँ, तो यहाँ बस का प्रयोग जो है गाड़ी के लिए हो रहा है, बस मीन्स गाड़ी, है ना। ख्वाजा नेक्स्ट है, ख्वाजा सरा का बस चलता तो वे बीरबल को निकाल निकाल देते। तो यहाँ पर देखिए ख्वाजा सरा का मर्जी है ना, ख्वाजा सरा का मर्जी चलता तो बीरबल को क्या कर देते, वो दरबार से निकलवा देते हैं ना। बस अब रुक जाओ, यहाँ पर बस शब्द का मीनिंग क्या है, हो गया है ना, हो गया अब रुक जाओ। बस दो दिन की ही तो बात है, मैं आ जाऊंगी। बस दो दिन की बात, दो दिन की तो बात है, मैं आ जाऊंगी। बस कुछ दिनों, कुछ दिन, इसका मीनिंग जो है क्या हो रहा है, कुछ कुछ दिनों की तो बात है, मैं आ जाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर लिखे वाक्यों में बस शब्द के अर्थ अलग अलग है। अब इसी तरह चल शब्द से वाक्य बनाना है, जैसे यहाँ पर बस शब्द से वाक्य बना है, है ना, जैसे यहाँ बस शब्द से वाक्य बना है वैसे ही आपको जो है चल शब्द से क्या बनाना है, वाक्य बनाना है। जैसे यहाँ पर देखिए चल, चल चल, चला, चले, चलना, चलती चलो, है ना, तो वैसे ही वाक्य बनाना है। बड़े कहानी देखिए नेक्स्ट है आप लोगों का बड़े कहानी। एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है?
एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है? बीरबल ने क्या कहा होगा? कहानी आगे बढ़ाओ। देखो, ये कहानी जो है अधूरा है है ना? कहानी कहाँ से शुरू हुआ है? एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा, बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है? बीरबल ने क्या उत्तर दिया होगा? आपको कहानी आगे बढ़ाना है है ना? आगे सोच के लिखना है। तो आप लोग जो है पेज नंबर टेन ओपन करोगे। खोजो कहानियाँ, है ना? नेक्स्ट है आप लोगों का खोजो कहानियाँ। बीरबल की चतुराई के किस्से बहुत मशहूर हैं। बीरबल की चतुराई के किस्से बहुत ही मशहूर हैं। का नंबर देखिए, तुम भी बीरबल का एक ऐसा ही किस्सा ढूंढो जिसमें वह अपने जवाबों से सबका मुँह बंद कर देता है। आपका जो है बीरबल का ऐसे ही किस्सा, ऐसे ही कहानी ढूंढना है जिसमें जो है उनके सवालों के जवाबों से जो है सबका मुँह बंद हो जाता है। खा नंबर देखिए, बीरबल की तरह बहुत से अन्य व्यक्तियों के हाजिर जवाबी के किस्से प्रसिद्ध हैं, उनके नाम पता करो। हाजिर जवाब, जैसे बीरबल की तरह जो है और कई बुद्धिमान लोग हैं ना, चतुर लोग हैं, तो बीरबल के जैसे ही जो हाजिर जवाबी, हाजिर जवाबी किसको बोलते हैं? जो आसानी से जो है जवाब, किसी सवालों का जो है जवाब दे सकता है, वो हाजिर जवाबी होता है ना। तो वैसे ही बीरबल की तरह जो है जो हाजिर जवाबी है उसका जो है आपको नाम पता करना है। नेक्स्ट है एक और शब्द, एक और शब्द, नीचे लिखे शब्दों की जगह और कौन सा शब्द इस्तेमाल हो सकता है, खाली जगह में लिखो, है ना। यहाँ पर देखिए ब्लैंक दिया हुआ है ना, नाम मतलब यहाँ पर एक, एक सब लिखा हुआ है और उस पर बाद ब्लैंक दिया है। तो देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, बुद्धिमान। तो ये किसके लिए बुद्धिमान जो है किसके लिए प्रयोग होगा? देखिए नीचे लिखे शब्दों की जगह और कौन सा शब्द इस्तेमाल हो सकता है, खाली जगह पर लिखो। जैसे बुद्धिमान लिखा है, एक एग्जाम्पल बता देती हूँ, बाकी आप लोगों को करना है ना। बुद्धिमान, जैसे कि यहाँ पर बीरबल लिख सकते हैं हम लोग, ये हो गया बुद्धिमान बीरबल। मूर्ख किसको बोलेंगे? अभिमान, विश्वास, संसार, कोशिश। तो यहाँ पर जो है ब्लैंक दिया हुआ है, देखिए बुद्धिमान, तो ब्लैंक में क्या लिखे हम? बीरबल। तो ये बीरबल के लिए जो है बुद्धिमान शब्द का प्रयोग हो रहा है ना। अब देखिए नेक्स्ट है मुहावरे। नीचे लिखे मुहावरों का, मुहावरों का इस्तेमाल तुम कब कर, कब, कब कब कर सकते हो, आपस में चर्चा करो, अब इनका वाक्यों में इस्तेमाल करो। देखिए यहाँ पर मुहावरे दिए हैं जिसका अर्थ लिखना है और वाक्य में प्रयोग करना है ना। नाग भाव सिकुड़ना, नाग, नाग भाव सिकुड़ना, गुस्सा हो जाना या चिढ़ जाना, है ना। ये हो गया मीनिंग। ख्वाजा सरा जो है अपना नाग भाव सिकुड़ने लगा। वाक्य क्या हो जाएगा? जो ख्वाजा सरा है अपना नाग भाव जो है सिकुड़ने लगा। कलई खुलना, कलई खुलना का मीनिंग होगा पोल खुलना। कलई खुलना मीन्स पोल खुलना।
तो ख्वाजा यहाँ अगर बीरबल जवाब नहीं दे पाएगा तो उसकी कलई खुल जाएगी। तो ऐसे ही आप लोगों को वाक्य बनाना है और मीनिंग लिखना है ना। नेक्स्ट करते हैं हम लोग जो है वर्क बुक का, है ना। वर्क बुक करते हैं नेक्स्ट। ये देखिए वर्क बुक है आप लोगों का पेज नंबर सेवन, है ना। जैसा सवाल वैसा जवाब। तो देखिए चैप्टर टू जैसा सवाल वैसा जवाब वर्क बुक है ना आप लोगों का। तो इसको फिलअप करना है। का नंबर देखिए, नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखो। पहला है, बादशाह अकबर के दरबारी बीरबल से क्यों जलते थे? बादशाह अकबर के दरबारी बीरबल से क्यों जलते थे? बादशाह अकबर के दरबारी बादशाह अकबर के दरबारी बीरबल से इसलिए जलते थे क्योंकि बीरबल जो है बुद्धिमान था। तो ये आप लोग करोगे। सेकंड है, ख्वाजा सरा का अपन, अपने और बीरबल के बारे में क्या ख्याल था, है ना। आज बस आज मैं बता देती हूँ, एक बार क्वेश्चन जो है समझा देती हूँ, आप लोग कल जो है फिलअप करेंगे। ख्वाजा सरा का अपने और बीरबल के बारे में क्या ख्याल था। तीसरा है, ख्वाजा सरा का बीरबल से पहला प्रश्न क्या था? जो ख्वाजा सरा है वो जो है बीरबल से पहला पहला प्रश्न क्या था? मतलब जो ख्वाजा सरा जो है एक प्रश्न बनाया था ना, उस वो पहला प्रश्न क्या था? फोर नंबर है, ख्वाजा सरा का बीरबल से दूसरा प्रश्न क्या था? ख्वाजा सरा का बीरबल से दूसरा प्रश्न क्या था? उसका दूसरा सवाल क्या था, उसका नाम लिखना है, है ना। फिफ्थ है, ख्वाजा सरा का बीरबल से तीसरा प्रश्न क्या था, उसका तीसरा सवाल का लिखना है। तो आप लोग जो है जितना हो सके आप लोग जो है अपने से करना है, कल जो मैं फिलअप करूंगी, है ना। ख है, खाली स्थान भरो। खाली स्थान भरो। बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत क्या करता था? क्या करता था? बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत खालिस्तान करता था। क्या आएगा इसमें? पसंद। क्या आएगा? पसंद। सेकंड है, कुछ दरबारी बीरबल को खालिस्तान में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। किसमें फंसाने के तरीके ढूंढते रहते थे वो लोग? कुछ दरबारी बीरबल को खालिस्तान में फंसाने के तरीके सोचते रहते थे। तो आप लोग ये चैप्टर में ढूंढोगे। नेक्स्ट है आप लोगों का पेज नंबर एट।
तीसरा है, ख्वाजा सरा को अपनी खाली स्थान और खाली स्थान पर बहुत अभिमान था। तो आप लोग जो है पहले एक बार जो है चैप्टर रीड कर लोगे, उसके बाद जो है फिलअप करते जाओगे, है ना। एक मैं बता दी हूँ। फोन नंबर देखिए, ख्वाजा साहब ने अपने तीनों सवाल खालिस्तान बादशाह को दे दिए। ख्वाजा साहब ने अपने तीने, तीनों, तीनों सवाल खालिस्तान बादशाह को दे दिए। फिफ्थ है, बादशाह अकबर बीरबल के उत्तरों से खालिस्तान हो गया। सिक्स है, बीरबल ने ख्वाजा सरा को अपने जवाब गलत खालिस्तान करने के लिए कहा, है ना। तो ये जो है आप लोगों का एक खाली स्थान है, है ना। तो आप लोग जो है इसको जो है एक बार जो है चैप्टर रीड करके फिलअप कर लीजिए। ग है, बीरबल ने तीनों प्रश्नों से प्रश्नों के क्या क्या उत्तर दिए लिखो, है ना। बीरबल ने तीनों प्रश्नों के मतलब जो ख्वाजा सरा जो है तीन प्रश्न पूछा था उसको, है ना, तो उसके जो है बीरबल ने क्या क्या उत्तर दिए उसको जो है यहाँ पर लिखना है। पहला उत्तर उन्होंने क्या दिया, पहला उत्तर क्या था, उन्होंने जो है उनका क्वेश्चन क्या था, संसार का केंद्र कहाँ है, तो उन्होंने बीरबल कैसे जवाब दिया, अपने छड़ी जो है जमीन पर गाड़ कर, है ना, कि संसार का केंद्र यहाँ। सेकंड क्या था, आसमान में कितने तारे हैं, तो उन्होंने जो है क्या मंगवाया, एक भेड़ मंगवाया, है ना। मतलब वो बोला कि भेड़ किस, भेड़ में एक भेड़ में जितने बाल हैं, उसके शरीर में जितने बाल हैं उतने ही आसमान में तारे हैं। थर्ड क्या था आप लोग, अ, सवाल क्या था, थर्ड सवाल था, थर्ड सवाल जो है क्या था, थर्ड सवाल क्या था, ये आप लोगों को ढूंढना है, है ना। वन टू तो मैं बता दी, लेकिन थर्ड जो है आपको करना है। नेक्स्ट है, घ है, सही कथन के सामने सही और गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाना है। घ नंबर है, सही कथन के सामने सही और गलत कथन के सामने गलत का निशान लगाना है। पहला देखिए, ख्वाजा सरा की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की कुछ नहीं चल पाती थी। जो ख्वाजा सरा, जो ख्वाजा सरा है ना, जो ख्वाजा सरा की बुद्धि के आगे बड़े बड़ों की कुछ भी नहीं चल पाती थी। सही या गलत? बीरबल ने ख्वाजा सरा से तीन सवाल पूछे, ख्वाजा के अनुरोध पूछे, है ना, ये सही होगा गलत, आप लोगों को टिक लगाना है। नेक्स्ट है, ख्वाजा के अनुरोध पर अकबर ने बीरबल को बुलाया। बीरबल ने फीते से सारी दुनिया को नाप कर पहले प्रश्न का उत्तर दिया। नेक्स्ट है, बीरबल ने संसार के सभी लोगों को एक जगह इकट्ठा करने के लिए कहा।
सिक्स है आप लोगों का। नेक्स्ट, ख्वाजा सरा बीरबल से हार गया। तो आप लोगों को जो कथन सही है उस पर सही का निशान लगाना है और जो गलत है उस पर जो है गलत का निशान लगाना है। ड ड नंबर देखिए, नेक्स्ट है, नीचे दिए गए वाक्यों का अर्थ लिखना है, ठीक है? यहाँ पर उसका मीनिंग लिखना है। देखिए वन टू थ्री है ना, यहाँ पर मीनिंग लिखोगे। छह नंबर देखिए, नीचे दिए गए शब्दों के दो अर्थ हैं। इन, इनका वाक्यों में इस प्रकार प्रयोग करो कि दोनों अर्थ स्पष्ट हो जाए। जलना पर उत्तर, है ना? तो इसमें जो है दो अर्थ छिपे हुए हैं, उसको जो है अलग अलग लिखना है आप लोगों को, है ना? जितना हो सकता है आप लोग अपने से कीजिए, कल जो मैं फिलअप करूँगी, है ना इसको। किस, किसने कहा, किससे कहा और क्यों कहा, है ना? तो इसको भी आपको करना है। अब देखिए यहाँ पर मुहावरे दिया है, मुहावरों का अर्थ लिखना है है ना? तूती बोलना, छक्के छूटना, कलई खुलना, गोलमाल जवाब देना, नाक भाव सिकोड़ना, दिमाग के गहराई मापना, है ना? तो ये जित, जितने भी यहाँ पर दिए हैं वो क्या है, मुहावरा है, इसका जो है मीनिंग लिखना है आप लोगों को। अब देखिए वचन बदलना है, मुसीबत, है ना? जैसे एक एक से अनंत बनाना है, वचन बदल, एक वचन से बहुवचन, है ना? मुसीबत का क्या होगा, बात का, जैसे मुसीबत का मुसीबतें, है ना? बात का बातें, तारा का तारे, संख्या का संख्याएँ, तरीका का तरीके, छड़ी की छड़ियाँ, भेड़ का भेड़े, पगड़ी की पगड़ी की क्या होगा, पग, तो आप लोगों को ऐसे ही करना है ना। नीचे दिए गए शब्दों के विलोम शब्द लिखना है, जैसे सवाल का जवाब, खास का आम, मुश्किल का सर, आ, मुश्किल का क्या होगा, सरल, है ना? विश्वास का अविश्वास, गहरा का, तो ऐसे ही आप लोगों को विलोम शब्द बनाना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो पैसेज दिया है ना, मतलब जो है यहाँ पर जो है गद्य दिया है, वहां पर जो है क्या करना है, आपको विराम चिन्ह लगाना है। वाक्य जो वाक्य दिया है वहां पर जो है कहाँ कहाँ पर विराम चिन्ह लगेगा उस पर जो है आपको विराम चिन्ह लगाना है। नेक्स्ट देखिए पेज नंबर है ट्वेल्व, है ना। नीचे दिए गए शब्दों को उनके अर्थ से मिलाना है, इसका जो मीनिंग है उससे जो है आपको क्या करना है, मैच करना है। नेक्स्ट है ड नंबर, नीचे दिए गए वाक्यों में विशेषण शब्दों को रेखांकित करना, मतलब यहाँ पर जो विशेषता बताने वाले शब्द हैं वाक्य में उस पर क्या खींचना है, मतलब जो है नीचे जो है अंडरलाइन करना है। जैसे कि देखिए बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता था, है ना। तो वैसे ही है जो विशेषण शब्द है उसको जो है क्या करना है, विशेषता है, उस विशेषण है, उस पर जो है अंडरलाइन करना है। एक दिन ख्वाजा ने कुछ मुश्किल प्रश्न सोच लिए, है ना? तो यहाँ पर जो विशेषण शब्द है, बादशाह अकबर अपने मंत्री बीरबल को बहुत पसंद करता था तो ये आएगा, है ना? तो ऐसे ही आप लोगों को अंडरलाइन करना है। तो आज मैं क्वेश्चन जो है समझा दी हूँ और कल जो मैं इसको फिलअप करके सेंड कर दूँगी, है ना? तो आप लोग जो इसको फिलअप कर लेंगे, लेकिन जितना हो सके इसको अपने से करना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you. आप लोग जो है अपने से करने की कोशिश कीजिए, है ना? Thank you.